हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल इंडियल लॉग एडमी आज हम बात करने वाले हैं अलाबाद हाई कोर्ट में जो लॉग ट्रेनी या लॉग क्लर्क की जोब निकली है 94 वेकेंसी के लिए उसके उपर हम बात करने वाले हैं कि इसमें कितनी साल्री होती है या इसमें इ इंटर्वी होता है और इंटर्वी में किस तरह का कोशन पूचे जाते हैं एक वीवर ने मुझे यह सवाल पूचा है तो इसलिए मुझे लगा कि इस पर एक डिटेल वीडियो बना देनी चाहिए जिससे कि इस्टूरेंट्स की जाज़-जादा हेल्फ हो सके और जो लेकिन जब इंटर्वी हो के टाइम पर आपकी मार्शीट आ जानी चाहिए यह रिजल्ट आ जाना चाहिए जिससे आप जो आपका रिजल्ट है वो उसकी फोटो स्टेट ले जा सके और जितने भी डॉक्यूमेंट है आप अपने साथ अटेस्ट करके लेकर जाए जब लेकिन जो लोग नहीं किया है यह लेकिन आगे इन फ्यूचर आप करना चाहते हैं यह इस पोस्ट के लिए अपलाय करना चाहते हैं उनके लिए लीगल अवेर्नेस या हैल्प की तरह होगा आपको पहले से ही इनफॉर्मिशन मिल जाएगी तो यह न सोचे कि इंटर्वी मे होंगे ऐसा कुछ नहीं है आप से बहुत सारे कोशन पूचे जाते हैं जैसे कि आपको सबसे पहले पूचा जाता है फैमिली बैग्रांड वगरा पूचा जाता है फिर सालरी चुकी इसमें 15,000 है अगर आप बाहर के स्टूनेंट है तो आपको महां पर रहनी के लिए भी आ आपको खर्च करना पड़ेगा फैसा तो इसलिए आपके उपर काफी बर्डन बढ़ जाता है फिर साथी साथ वह जो महां के रेजिडेंट होते हैं कॉमन रेजिडेंट होता है जैसे अलाबाद हाई कोट के लिए निकली है तो अलाबाद में रहने वाला हो वो परसन यह ल कि वह लोग आपको इस तरह से पूछते हैं लेकिन अगर आपको पास नॉलिज है तो आपको भी सलेक्ट कर सकते हैं ऐसा नहीं है जो लोगल परसन है उसी को सलेक्ट करेंगे लगनों को होना ही जरूरी है पोस्ट के लिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मैं यह बिल्कुल भी लेकिन हापका फैमिली बैक्राउंड वगरा या आपके सीवी वगरा वो देखना चाहते हैं जिससे की अगर आपका सीवी या स्ट्रॉंग है आपके अच्छे नंबर है लेलबी में तो उनके उपर काफी अच्छा इंप्रेशन पड़ता है लेकिन साथ-साथ आपकी एक तरह कौन सा है तो उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपके आपसे कोशन पूछ ले जाएंगे और यह तो भाई जो इंटर्विवर होता है वो उसको पर डिपैंट करता है कि वो किस तरह के कोशन पूछे लेकिन मुझे जितना नौलीज है क्योंकि मैंने भी इसके लिए अपलाई लेंगे क्राइम से डिलेटेड कि कौन से जैसे कि रेप के लिए कौन से सेक्शन लगता है या कॉमन इंटेंशन है तो कौन सा सेक्शन लगेगा इस तरह से IPC, CRPC, CPC, evidence और Indian contract active tort इन में से मैं तब किसी से भी पूछ सकते हैं common law तो आप अच्छे से तयार करके जरूर जाएं और उसके अलावा अगर आप जैसे कि tort होता है tort भी पढ़ने और साथ के साथ जूरिस प्रूडेंस जैसे जूरिस होते हैं उनकी कोई भी quotation पूछ लेते हैं और जो legal maxims होती है वो पूछ लेते हैं उसका मतलब क्या है और कौन से एक्ट में ये लागू होती है वो maxim जैसे कि contract law से related maxim होती है और criminal law से related maxim होती है तो इस तरह की जो maxim होते हैं वो भी पूछ लेते हैं कहीं बार ऐसा भी होता है और case law भी पूछ लेते हैं तो आप हो सके तो internet की help जरूर लें इंटर्व्यू की तयारी करने के लिए और अगर आपको लगे तो short note बना के ले जाएं और अपना इंटर्व्यू से पहले उसे जरूर पढ़ने और जैसे कि case law वगरा जान ले कि famous जो case law है और legal awareness वगरा होनी चाहिए तो इसलिए case law भी पूछ सकते हैं जैसे हाल फिलाल में जो current में चल रहा होता है उसके बारे में पूछ लेते हैं तो इसलिए वो कहीं से भी पूछ सकते है इंटर्विव में तो ऐसी कोई foundation नहीं है लेकिन legal knowledge, legal awareness related ही पूछेंगे उसके इलावा नहीं पूछेंगे और जो legal awareness होती है ये news paper वगरा अच्छे से ध्यान से पढ़े तो आप उसके जवाब अच्छे से दे पाएंगे और hesitate होने की जरूरत नहीं है आपको काम भी क्या जा खुमा फिर आके तो बिल्कुल नहीं पूछते हैं तो आज के लिए ही अगर आपको पसंद रही हो वीडियो और ठोड़ी भी आपकी help करें तो मेरे चैनल को like करें और share करें जाद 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 शेयर करें जिससे जो freshers है उनकी help हो सकें क्योंकि जाद तक freshers को पता नहीं होत है और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो जाद जाद लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें और इसको जो है वीडियो सब्सक्राइब बैल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे के आपको मेरी जो भी करेंट वीडियो वह आपको मिलती र करेंगर वह bagो जोई और देस वह जो है झायो प्मझन माद करें।